केमरी सतरता आयुक्त की रिपोर्ट के जवाब में पेश किये गए सीब्याए डारेक्टर आलोक वर्मा के जवाब पूर सुप्रीम कोट आज सुनवाई करेगी जमु कश्मीर के शोपिया में एक गाउ में दो तीन आतंकियों की घेरे जाने के बाद मुर्भेड शुरू हो गई है दिली में कारोबारियों के बीच बोलते हुए पियम मोदी ने कहा कि सरकार की कोशिशे और नीतियों से रश्टाचारियों में डर पैदा हुआ तोनिय गांधी ने नाम लिये बगएर पियम मोदी की तुलना मनमुहन सिंग से करते हुए कहा कि कुछ लोग काम करते हैं और कुछ क्रेडिट लेते हैं न्यूज 18 के कारिक्रम एजंडा में बीज़पी अध्यक शमिच शाह ने कहा कि यूपी के अलावा गटबंधन का कहीं असर नहीं न्यूज 18 के खास कारिक्रम में दिगवज़े सिंग ने कहा कि बीज़पी के भेकावे में आई कॉंग्रस की कुछ नेताउनी उन्हें चुनाव प्रचार से धूर रखा न्यूज 18 के मंच पर कमलनाथ ने कहा कि राहूल MP में जो त्रदित्य सिंध्या को सीम बनाए तो भी खुशी ही की बात हम मिलकर साथ काम करेंगे मिजोरम की चुनावी जंग में बीज़पी अध्यक शमच शाह आज विजिन डॉक्यूमेंट जारी करेंगे तो राहूल गांधी दो जगार रैली करेंगे मद्रप्रदेश का चुनाव प्रचार करहे यूपी के सीम योगी अध्यतिनाथ ने न्यूज एटीन इंडिया से एक्स्क्रूजव बाचीत में बीज़पी के पूर्ण बहुमत से सरकार बनने का दावा किया राजिस्तान में सांगरेव से बीज़पी के बाग्यू मिद्वार ग्यानदेव आहुजा के रैली में पैसे बाठने के मामले में चुनावायों कारवाई कर सकता है उद्राखर्ण में 84 नगर निकायों के लिए हुए चुनावों के नतीजे घोशित किये जाएगे मालदीव की नए सरकार ने भारत से अपने पुराने समन्दों को देखते हुए चीन से फ्री ट्रेड एग्रिमेंट खत्म करने का अईलान किया 1984 के सिख दंगो की मामले में दिली की पचैला हाउस कोट आज नरेश सहरावत और यश्पाल सिंग के खिलाफ सजक आईलान कर सकती है यूपी के मव में एक वीदियो वारल हुआ है जिसमें अवैर्ट शराब भत्ती को तोड़ने गई पुलस तीम को शराब माफिय के गुंडे गाली देकर भगाते दिखाई दे रही है पाकिस्तान को अमेरिकी मदद रोकने की डॉनल्ड ट्रम्प की दलीवी पर भड़के इमरान खान ने ताबर तोड तीन त्वीट करके दावा किया कि अमेरिका की जंग की वज़ह से पाकिस्तान को भारी नुकसान जेलना पड़ा पाकिस्तान के सुप्रीम कोट ने कर्टाय सराज मंदिल का तालाब सूखने के मामले में एकर सीमेंट कंपनी को दोशी मानते हुए 10 करोड रुपए जमा करने के आदेश दिये एकर साथ मामले में में हुए 10 कर दो दोशी एकर दोशी करता है